जाति के आधार पर तैनात हो रहे हैं एसडीएम और बीएलओ AKHILESH YADAV। जाति के आधार पर ENCOUNTER ये पूरा देश जान रहा है और कह रहा है। और सोचिए दबाव इतना है कि अब एक ठाकुर समाज का भी ENCOUNTER हो गया। क्या यूपी में कोर्ट कचहरी की ज़रूरत नहीं है? क्या यूपी में अब कानून व्यवस्था की ज़रूरत नहीं है? और क्या यूपी के ENCOUNTER पर कोई संज्ञान भी लेने के लिए तैयार नहीं हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट? क्या यूपी में अब बुलडोजर के बाद ठोको नीति से ही राज्य चलेगा? और सवाल है कि ENCOUNTER के पीछे मकसद क्या है? नमस्कार, मैं shambhu kumar singh और आप देख रहे हैं national dastak। यूपी में दर्जनों, कहा जाता है सैकड़ों दलित पिछड़े अल्पसंख्यकों का ENCOUNTER हुआ। दो ऐसे भी ENCOUNTER हुए, एक ब्राह्मण समाज के आरोपी का, जिस पर कई पुलिस वालों की हत्या का आरोप था, उसकी गाड़ी पलटी। और अब एक सुल्तानपुर मामले में mangeshyadav के एक ENCOUNTER का जब दबाव बढ़ रहा था, तब जाकर एक और ENCOUNTER हुआ। लेकिन लोग कह रहे हैं कि क्या ये डैमेज कंट्रोल है? लेकिन सवाल है कि भारत की न्याय प्रक्रिया कहती है कि कोई हजारों दोषी बच जाए लेकिन कोई निर्दोष को सजा ना हो। सवाल है कि पुलिस के बयान को कोर्ट नहीं मानती है। अगर पुलिस कहती है कि ये आदमी हत्यारा है, लुटेरा है, गुंडा है, क्रिमिनल है, तो इसके सबूत कोर्ट में पेश करने होते हैं और कोर्ट तय करती है कि ये सही है या गलत है। अगर लोअर कोर्ट से कोई आदमी दोषी हो गया तो वो हाई कोर्ट जा सकता है, हाई कोर्ट से दोषी हो गया तो सुप्रीम कोर्ट जा सकता है, सुप्रीम कोर्ट में भी दोषी हो गया तो रिपिटिशन डाल सकता है। इतने मौके होते हैं। ये जुडिशियल सिस्टम है, बनाना रिपब्लिक नहीं है। लेकिन सोचिए, जो लोग यूपी के कौन लोग हैं वो जो दलित, पिछड़ा, आदिवासी, किसान, अल्पसंख्यकों के ENCOUNTER पर ताली बजाते हैं, बुलडोजर राज को वो अगर बुलडोजर दलितों पर, पिछड़ों पर चले तो उसको खुशियां मनाते हैं। सोचिए उसी यूपी में जब मुसलमानों के मोहल्ले में बुलडोजर चला विकास के नाम पर तो चारों तरफ ताली बजी, और जब वही बुलडोजर हिंदू परिवारों पर चलने वाला था तो बुलडोजर रुक गया। हिंदू में भी सवर्ण लोग थे। तो क्या धर्म और जाति देखकर ये सारा फैसले हो रहे हैं? और कल्पना कीजिए कि जो लोग आज ताली बजा रहे हैं, चाहे वो mangeshyadav के ENCOUNTER पर ताली बजा रहे हैं, चाहे अब जो ENCOUNTER हुआ उस पर ताली बजा रहे हैं, कल अगर सरकार बदल गई तो कल जिस, आज जिसका ENCOUNTER हो रहा है, कल ENCOUNTER जिस समाज का हो रहा है उसकी सरकार आ गई तो, मैं फिर कह रहा हूं, इस देश को बनाना रिपब्लिक मत बनाइए। ENCOUNTER किसी भी समस्या का समाधान नहीं है। ENCOUNTER का मतलब होता है दुनिया में उन देशों में जेल ब-, बंद हो रहे हैं जहां सुधार के कार्यक्रम चलाए गए हैं।
अपराध वहां कम हो रहा है जहां रिफॉर्म के कार्यक्रम चलाए गए हैं। कम से कम तथागत बुद्ध से सीखिए, जिन्होंने अंगुलीमाल को सजा नहीं दी, अंगुलीमाल को सुधार दिया। तो ये जो ENCOUNTER का दौर चल रहा है, मैं फिर कह रहा हूं, अगर इतनी ही हिम्मत है आप में तो विजय माल्या हजारों करोड़ों लेके भाग गया, छुपा है किसी से क्या? करिए ENCOUNTER. ललित मोदी, नीरव मोदी, संदेसरा और वो तमाम बैंक लुटेरे जो देश के अंदर और देश के बाहर चले गए। मैं फिर कह रहा हूं, इंडियन जुडिशियल सिस्टम के हिसाब से आरोपी तब तक आरोपी होता है जब तक कोर्ट से उसको गिल्टी ना हो जाए। और सोचिए, भारत की संवैधानिक व्यवस्था, न्यायिक व्यवस्था ऐसी है कि अगर आप लोअर कोर्ट से दोषी हो गए तो आपके पास हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट से भी दोषी हो गए तो सुप्रीम कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट ने भी ठप्पा लगा दिया, उसके बाद भी रिपीटिशन का मामला होता है। ज़रूरत है कि तमाम जो लोग हैं उनको नियत समय पर ट्रायल हो, सजा के दर बढ़ाया जाए, ट्रायल बढ़ाया जाए, ट्रायल स्पीड बढ़ाया जाए, ताकि न्याय होता हुआ दिखे। लेकिन ये जो, जो लोग तालिबान को कोसते हैं, अफगानिस्तान को कोसते हैं, ENCOUNTER पर ताली बजा रहे हैं, मैं फिर कह रहा हूं, आप फूस के घर के बगल में आपका भी घर है ना साहब, तो आप भी चपेट में आएंगे। किस तरह से एक ब्राह्मण समाज के आरोपी का जो, जो गैंगस्टर था, जिसने कई पुलिस वालों की हत्या का आरोप था, कोर्ट में वो भी नहीं गया मामला, गाड़ी पलट दी गई। किस तरह से पूरा ब्राह्मण समाज एकजुट हो गया था। अब सोचिए, जनरल कैटेगरी के एक उसको आरोपी है, बदमाश है, लुटेरा है, उसका ENCOUNTER हो गया है, उसको लेकर लगातार सवाल उठ रहे हैं। AKHILESH YADAV कह रहे हैं कि एसडीएम और बीएलओ तक की पोस्टिंग जाति देखकर हो रही है। अब उसके बाद AKHILESH YADAV जो हैं, उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है। मैं चाहता हूं कि वो बयान आपको सुनाऊं। और सबसे कमज़ोर लोग ENCOUNTER को अपनी शक्ति मानते हैं। किसी का भी फर्जी ENCOUNTER नाइंसाफ़ी है। हिंसा और रक्त से उत्तर प्रदेश की छवि को धूमिल करना उत्तर प्रदेश के भविष्य के विरुद्ध एक बड़ा षड्यंत्र है। आज के सत्ताधारी जानते हैं कि वो भविष्य में फिर कभी वापस नहीं चुने जाएंगे, इसलिए वो जाते जाते उत्तर प्रदेश में ऐसे हालात पैदा करने चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में कोई प्रवेश निवेश ही न करे। उत्तर प्रदेश की जागरूक जनता ने जिस तरह लोकसभा चुनाव में भाजपा को हराया है, भाजपा उसी का बदला ले रहा है। जिनका खुद का कोई भविष्य नहीं होता वही भविष्य बिगाड़ते हैं, निंदनीय है। तो AKHILESH YADAV ने बड़ा सवाल उठाया है और social media पर सोचिए, social media पर ट्रेंड चल रहा है। इस, इस, अ, ट्रेंडिंग है आज सुबह में, जिस तरह से ये, ये पूरा पहले मंगेशyadav ट्रेंड कर रहा है, किस तरह से मंगेशyadav का ENCOUNTER हुआ था। मंगेशyadav के ट्रेंडिंग के बाद आज फिर से एक और anuj pratap singh नाम के शख्स के जिसका ENCOUNTER हुआ है, वो ट्रेंडिंग कर रहा है। लोग उस पर ट्वीट कर रहे हैं, रिट्वीट कर रहे हैं। anuj pratap singh के पिता को सुनिए, आखिर चौंतीस साल केस वाले मुख्य आरोपी विपिन सिंह का ENCOUNTER क्यों नहीं हुआ? ये खुद उनके पिता कह रहे हैं। ENCOUNTER छोड़ो, पेशी के दौरान बिना हथकड़ी के लाया गया। anuj pratap singh का ENCOUNTER मंगेशयादव ENCOUNTER का, का, का डैमेज कंट्रोल है। सवाल है कि खुद जो मुख्यमंत्री हैं उन पर दर्जनों केस था। ये anuj pratap singh हैं, इनका ENCOUNTER कर दिया गया। सुल्तानपुर लूटकांड में मंगेशयादव के ENCOUNTER की वजह से सरकार पर जातिवाद का आरोप लग रहे थे। सरकार दबाव में थी, अब दबाव कम हो गया है। मेरी मांग है सीएम योगी को बर्खास्त करो, एसटीएफ को भंग करो। ये आईपी सिंह हैं, राजपूत समाज से आते हैं, ये नेता हैं समाजवादी। anuj pratap singh की हत्या ENCOUNTER पर अब क्षत्रिय बाहुबलियों का खून नहीं खौल रहा, क्योंकि मुख्यमंत्री अपने को पहाड़ी बाहुबली क्षत्रिय कुल का बताते हैं। सोचिए अब क्या-क्या खबरें चल रही है। एसटीएफ के मुखिया अमिताभ यश सिंह बिहार के क्षत्रिय हैं, मुख्य सचिव मनोज सिंह बिहार के क्षत्रिय हैं। क्षत्रियों का उत्तर प्रदेश में साम्राज्य है। अब बीजेपी को मिटाने की कस्में नहीं खाई जाएगी, अब तलवारें नहीं गरजेंगी, क्योंकि सीएम को हक दे दिया है किसी की भी हत्या कर उसका ENCOUNTER बता दे। अगर अपराधी है तो सरकार कौन होती है हत्या करने वाली? सजा देने का काम अदालतें का है, अदालत का है, सरकार पुलिस का नहीं। ENCOUNTER पुलिस द्वारा निर्मम हत्या चाहे किसी भी जाति या धर्म का हो, घोर अन्याय है। मुख्यमंत्री अपनी कुर्सी छोड़ना नहीं चाहते, इसलिए निर्दोष लोगों की एसटीएफ द्वारा हत्या कराई जा रही है। anuj pratap singh और मंगेशयादव क्या पुलिस द्वारा ENCOUNTER समाधान है या न्यायपालिका का रास्ता ही चुने? हाल ही में anuj pratap singh का हम, मामला हमारे सामने आया है जो सुल्तानपुर पुलिस में। तो ये तमाम लोग हैं जो social media पर लिख रहे हैं। सुल्तानपुर जेल लूट कांड में पहले डकैत एक यादव मारा गया था, अब उसी प्रकरण में एक ठाकुर मारा गया, मारे गए बदमाश। anuj pratap singh के पिता ने कहा कि अब जाकर अखिलेश यादव के दिल को ठंडक पहुंची होगी, क्योंकि उनकी बिरादरी के डकैत को मार गिराया। सोचिए, ये इस तरह के जातीय उन्माद है। ये anuj pratap singh है। सुल्तानपुर मामले में पुलिस ने मंगेशयादव की तरह इसे भी मार दिया। वे लोग जो ENCOUNTER का समर्थन करेंगे उन सबसे अच्छे बुरे लोग मारे जाएंगे। न्याय का रास्ता न्यायपालिका से होकर जाना चाहिए। अनुज हो चाहे मंगेश, दोनों को कोर्ट द्वारा सजा मिलनी चाहिए थी। ENCOUNTER में मारे गए anuj pratap singh के पिता धर्मराज सिंह ने कहा, जिन पर पैंतीस चालीस केस है उन्हें नहीं मारा जाता। मेरे बेटे पर सिर्फ एक केस था, उसे मार दिया। सरकार की जैसी मर्जी वैसा करे। इतना कहने के बाद उनकी आंखें भर आई। तो सोचिए जाति कितनी बड़ी चीज़ होती है। चूँकि उनकी जात का मुख्यमंत्री है तो वो मुख्यमंत्री पर सवाल नहीं उठा रहे हैं, वो अखिलेश यादव पर सवाल उठा रहे हैं। ये है जाति का प्रेम। yogi adityanath सरकार पर लगातार ठाकुरवाद के आरोप लग रहे थे, उन्हीं से बचने के लिए सुल्तान डकैती मामले anuj pratap singh का आज उन्नाव में एसटीएफ ने ENCOUNTER कर दिया, लेकिन जांबाज अफसरों की फोटो नहीं आई जैसे मंगेशयादव पर आई थी। तो तमाम लोग हैं जो सवाल उठा रहे हैं। सुल्तानपुर डकैती केस में उन्नाव एसटीएफ ने एक और आरोपी anuj pratap singh का ENCOUNTER किया। अखिलेश यादव जी की मनोरम कहानियाँ वाली किताब में अनुज का नाम तो आएगा नहीं, ये देखिए राम, रमा सरोज ने कहा है। तो सोचिए ENCOUNTER को भी लोग जस्टिफाई कर रहे हैं और तमाम लोग कह रहे हैं कि ये ENCOUNTER राज जो है वो ठीक नहीं है।
और अनु, अमेठी में अनुज प्रताप के ENCOUNTER का मामला, मृतका की बहन अमीषा ने ENCOUNTER पर उठाए सवाल, ये कानून वास्तव में अंधा है, कोई इंसाफ नहीं मिल रहा, पैंतीस से चालीस मुकदमे वाले खुलेआम घूम रहे हैं और मेरा भाई निर्दोष था, उसका ENCOUNTER में मारा गया है। तो ये स्थिति है। फिर भी जनरल कैटेगरी के लोग तो फिर भी अपने लोगों के बारे में बात कर लेते हैं, लेकिन दलित, पिछड़े, किसान, अल्पसंख्यक के माता पिता भी उनके बारे में बात नहीं कर पाते हैं। तो क्या आप सहमत हैं यूपी में जिस तरह से ENCOUNTER का राज चल रहा है, राजा अपनी गद्दी बचाने के लिए अपने ही परिवार के सदस्यों को मारने लगा है। पहले मंगेश यादव का ENCOUNTER हुआ, अब उस पर लीपापोती करने के लिए anuj pratap singh को मार दिया गया। अपराधी कोई भी हो, योगी जी का एक ही फॉर्मूला है, नो जेल नो बेल, सीधा प्रभु से मेल। सुल्तानपुर का सोचिए, इस तरह के भी बीजेपी के समर्थक हैं। तो जिस तरह से ENCOUNTER हो रहा है, नौ सितंबर anuj pratap singh की बहन ने कहा भाई का हो सकता है ENCOUNTER. तेईस सितंबर बहन का डर सही निकला, यूपीएसटीएफ ने अनुज को ENCOUNTER में मार दिया। सुल्तानपुर डकैती, तो ये तमाम लोग जो हैं वो social media पर लिख रहे हैं। social media ही सच्चा मीडिया है, social media ही वायरल मीडिया है। क्या आप लोग ENCOUNTER के पक्ष में हैं या ENCOUNTER के खिलाफ में हैं? सुल्तानपुर केस में अब anuj pratap singh का ENCOUNTER किया गया, सरकार दबाव में है कुछ न कुछ। देखिए ये नेहा सिंह राठौर ने लिखा है, आठ नौ को उन्होंने ट्वीट किया था, सरकार दबाव में है, कुछ ना कुछ उपाय तो करेगी ही, भागने की कोशिश मत कीजिएगा। सोचिए उन्होंने सचेत किया था। मंगेश यादव के बाद अब विपिन सिंह ने जताया जान का खतरा, सुनिए क्या कह रहे हैं विपिन सिंह। तो ये बड़ी खबर है जो social media पर वायरल है। लेकिन वहाँ जिस तरह से मंगेश यादव के ENCOUNTER का विरोध हो रहा था, ठाकुर जी के ENCOUNTER का विरोध नहीं हो रहा है, क्योंकि उनकी जो जाति है वो मुख्यमंत्री की जाति है, सरकार की जाति है, तो सरकार से सवाल कौन पूछे। लेकिन अखिलेश यादव ने कहा है कि मैं किसी भी तरह के ENCOUNTER को जस्टिफाई नहीं करता हूं। आप लोग को क्या लगता है कि क्या किसी पर केस दर्ज होना, आरोपी होना, दोषी होना है और उसका ENCOUNTER होना चाहिए, तो फिर वो सारे बैंक लुटेरे का ENCOUNTER क्यों नहीं? मैं अभी भी ENCOUNTER के पक्ष में नहीं हूँ। न्यायिक प्रक्रिया है, जुडिशियल सिस्टम है, भारत बनाना रिपब्लिक नहीं है। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।